Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Medico Remedies limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट कंपनी का आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग आज इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, नंबर जो दिए गए हैं लैक्स में नंबर से, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। पहले क्वार्टर एंडेड कवर करेंगे। इनकम है 41.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 30 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 28 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 37.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 27.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 25.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंसेस भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी एक्सपेंस इंक्रीज है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 4.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 2.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1.7 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.37 रुपीज का quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस, क्वार्टर एंडेड की रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 147 करोड़ का और 23 में 144.3 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है और एक्सपेंसेस 135.7 करोड़ का और 23 में 134.2 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 11.3 करोड़ का और 23 में 10 करोड़ का, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज है। और नेट प्रॉफिट 8.2 करोड़ का और 23 में 7.2 करोड़ का, जो कि इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। ईपीएस वन रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस, क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पे कंपनी मेनली जो है आउटसाइड इंडिया से जो प्रोडक्ट, आउटसाइड इंडिया में प्रोडक्ट को सेल करने से रेवेन्यू जनरेट कर रही है, देख सकते हैं 40.9 करोड़ का। तो गाइस, ओवरऑल यहाँ पे अच्छी रिजल्ट पेश किया है। शेयर की बात करें, 41.5 रुपीज़ पे क्लोज किया, 4.4% का जो है सो, आ, मतलब कि क्रैश किया। और गाइस, कंपनी जो है सो लोअर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला है। अगर हम बात करें गाइस, वन वीक में 10.4% का लॉस दे चुका है, वन मंथ में 13% का लॉस है और फिफ्टी थ्री मंथ्स में 50% का लॉस मिल चुका है। मतलब गाइस, कंपनी 52 वीक लो के आसपास और आज के दिन कंपनी जो है सो लो 52 वीक लो के आसपास देखने को मिला है। और गाइस, कंपनी में अब देखिए, अब यहाँ से देखिए बहुत ज़्यादा डाउन तो हुआ है, अब यहाँ से चांसेस है कि कंपनी अब यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है, अब रिवर्स कर सकती है गाइस, क्योंकि रिजल्ट कंपनी का बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेज है, इसलिए गाइस अब यहाँ से कंपनी जो है रिवर्स कर सकता है। तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हैं, अगर आप लॉस में है तो आप एवरेज कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.